Hello friends and welcome back to my channel Sweta's Sweet home. मैं हूं श्वेता। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूं NavratrispecialMasalaPaneer की रेसिपी जो हम बनाने वाले हैं विदाउट अनियन एंड गार्लिक के। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मसाला पनीर बिना अदरक लहसुन और प्याज के। बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, बट खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी और डिलीशियस। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल को तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरा लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स, ये सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं पैन में डालूंगी फाइव टेबल स्पून के बराबर ऑयल और इसमें मैं ऐड करूंगी पनीर क्यूब्स में कटे हुए। आप चाहे तो जैसा भी क्यूब्स में कटा हुआ पनीर ले सकते हैं, छोटा या बड़ा साइज़ का। तो इसे मीडियम फ्लेम पर हम गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे अराउंड टू मिनट्स के लिए। अब ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक बोल में और इसकी हम ग्रेवी तैयार करेंगे। वो भी बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाता है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनता है इस तरह की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, कई बार होता है हम ये सोचते हैं कि प्याज लहसुन से ही टेस्ट बढ़ता है, बट इसके बगैर भी बहुत अच्छी रेसिपी बन सकती है। और ये स्पेशली फॉर नवरात्रि है, जब आप सोचते हैं कि क्या डालें और क्या खाया जाए, तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसी ऑयल में डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो जिसके लिए मैं लूँगी तेज पत्ता यानी बे लीफ, लौंग, इलायची, गोल मिर्च और साथ में मैंने ऐड किया है सिनेमन यानी दालचीनी और वन टीस्पून के बराबर जीरा यानी क्यूमिन सीड। अब इसे हल्का सा पकाने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी दो बड़े टमाटर को मैंने पीस लिया था फाइन प्यूरे में। तो ये टोमेटो प्यूरे को हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूंगी शिमला मिर्च यानी वन कैप्सिकम और साथ में दो ग्रीन चिलीज लिया है मैंने। तो मोटे टुकड़े में मैंने शिमला मिर्च को काट लिया है, इसे हल्का सा मिक्स कर देते हैं। अब मैं इसमें सूखे मसाले ऐड करूंगी जिसमें मैंने ऐड किया है वन टेबलस्पून के बराबर coriander powder, one four tablespoon turmeric powder, salt according to taste, chilli powder one tablespoon के बराबर एंड कसूरी मेथी वन टेबलस्पून के बराबर। तो यहाँ सारी चीज़ें हैं, आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं मिर्ची पाउडर को। अब इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी अराउंड वन कप के बराबर और इसे अच्छे से मिला लेते हैं।
अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ अराउंड वन टेबल स्पून के बराबर मलाई, यानी ये फ्रोज़न मलाई है फ्रेंड्स। इसमें जो हम फ्रिज में रख देते हैं, स्टोर कर लेते हैं जो मलाई, वो मलाई हम यूज़ करेंगे। फ्रेश मलाई हमें नहीं चाहिए, स्टोर किया हुआ फ्रोज़न मलाई है ये। अब मैं इसे ढककर पकाऊँगी अराउंड फाइव मिनट्स के लिए। बीच में हम चेक कर लेंगे ताकि मसाले जले नहीं और हल्का सा हिलाकर दोबारा से पकाएँगे। तो टोटल फाइव मिनट्स इसे पकाना है मीडियम फ्लेम पर, जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए और मसाले अच्छे से कुक ना हो जाए। टोटल फाइव मिनट्स के बाद हम देखेंगे कि मसाला बहुत ही अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी कॉटेज चीज़ यानी फ्राई किया हुआ पनीर और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूंगी अराउंड हाफ टेबल स्पून के बराबर गरम मसाला और इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसमें पकने दूंगी अराउंड फाइव मिनट्स के लिए मीडियम टू स्लो फ्लेम पर। तो मैंने इसमें ऐड किया है around one cup of water. अब इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं और इसे लिड लगा के पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स आफ्टर फाइव मिनट्स बाद हम चेक कर लेते हैं तो पनीर मसाला ऑलमोस्ट डन है। विदाउट अनियन एंड गार्लिक के बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें सम कोरिएंडर लीव्स ऐड करूंगी यानी कटा हुआ बारीक धनिया पत्ता और इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसे एक बोल में निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये हमारी बनकर तैयार है विदाउट अनियन एंड गार्लिक के मसाला पनीर, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। तो friends enjoy this recipe and do not forget to watch my latest upcoming video. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।